हेलो दोस्तों, आज हम आप सभी के लिए लाए हैं ढाबा स्टाइल पनीर मसाला। तो चलिए बनाते हैं फिर। तो सबसे पहले हमने पनीर को छोटे छोटे पीसेस में कर लिए हैं और इसे गरम तेल में अच्छे से फ्राई करेंगे। इसे ज़्यादा लाल नहीं करना है। जी हाँ दोस्तों तो अब हमने पनीर को फ्राई करके निकाल लिया है। अब एक कढ़ाई में हम तेल गरम करते हैं। इसमें ज़ीरा, लहसुन अदरक का पेस्ट, लाल मिर्च, तेज़पत्त और प्याज को ऐड करते हैं और इसे धीमी आंच पर हम चलाते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो आप भी अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसके लिए मसाला रेडी करते हैं। इसमें हमने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक और मसाले को अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। अब इसे हम ऐड करते हैं। लगभग हमारा प्याज अब थोड़ा लाल हो चुका है। इसमें हल्दी, नमक, गरम मसाले भी ऐड करते हैं, थोड़ा चिली पाउडर, और इसे हम धीमी आंच पर चलाते रहेंगे। और अब इसमें हम ग्राइंड किया हुआ सारा मसाला ऐड करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, हमारा masala paneer बहुत ही लाजवाब बनने वाला है। आपको ढाबे पर जाने की कोई ज़रूरत नहीं, आप भी घर पे ही बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम मसाले को धीमी आंच पर चलाते रहेंगे। तो आइए देखते हैं दोस्तों, लगभग अब हमारा मसाला तैयार हो चुका है। जैसा कि आप देख रहे हैं, कढ़ाई में हल्का हल्का तेल छोड़ने लगा। इसे पता चलता है हमारा मसाला तैयार हो चुका है। अब इसमें हम पनीर को ऐड करते हैं और इसे हम मिक्स करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारा masala paneer बनकर तैयार होने वाला है। बहुत ही लाजवाब और टेस्टी बना है। पानी डालने के बाद इसे हम थोड़ा पका लेंगे। लगभग अब हमारा masala paneer तैयार हो चुका है। अब इसमें हम थोड़े ड्राई फ्रूट्स ऐड करते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको नहीं पसंद हो तो आप स्किप भी कर सकते हो। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बड़ा ही स्वादिष्ट लग रहा है देखने में, खाने में और भी स्वादिष्ट होगा। जी हाँ दोस्तों, मुंह में तो पानी आ रहा है। बस फटाफट आप भी बनाइए, सोच क्यों रहे हैं। अब हमारा masala paneer बनकर तैयार हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, आइए सर्व करते हैं। Thanks for watching, bye bye.